हेलो दोस्तों, welcome to main point study. So आज हम करने वाले हैं chapter 6 क्लास 10th का Geography का, जिसका नाम है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, और हम करने वाले हैं इसका part 3। First and second part पहले अपलोड हो चुका है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, पहले वो जाकर देखना, तभी आपको चैप्टर अच्छे से क्लियर होगा। ओके जी, सो लास्ट पार्ट में हमने एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री के बारे में पढ़ा था। अभी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री क्या होती है? एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री होती है जहाँ पर रॉ मटेरियल जो है वो एग्रीकल्चर से आता हो, ठीक है जी, वो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री होती है। उसके बाद हमने टेक्सटाइल इंडस्ट्री देखा था। टेक्सटाइल इंडस्ट्री क्या होता है? जो कपड़े वगैरह से रिलेटेड होती है, ठीक है। आज हम टेक्सटाइल इंडस्ट्री के ही डिवीजन देखेंगे। पहला डिवीजन है कॉटन टेक्सटाइल, ठीक है। टेक्सटाइल यानी धागा, कॉटन यानी रुई। तो रुई के जो धागे या कपड़े बनाए जाते हैं उस इंडस्ट्री की बात करने वाले हैं कि इंडिया के अंदर जो कॉटन टेक्सटाइल है उसकी क्या हालत है, पहले कॉटन टेक्सटाइल की क्या हालत थी, आज क्या हालत है, चैलेंजेस क्या है, उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है जी। पहले तो मैं आपको बता दूं, बाई चांस अगर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री की डेफिनेशन आ जाए तो आपको ये लिखनी है, ठीक है। अब मैं आपको एक खुशखबरी बताता हूँ कि इस डेफिनेशन को आप जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री में या टेक्सटाइल इंडस्ट्री में भी यूज़ कर सकते हो। मैं आपको बताता हूँ कैसे। जैसे ये तो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री की डेफिनेशन है। The cotton textile is primarily concerned with the design, production and the distribution of the cotton yarn and cotton clothes etcetera, ठीक है। तो कॉटन टेक्सटाइल क्या होता है? जहाँ पर डिज़ाइन होती है, प्रोडक्शन होता है और डिस्ट्रीब्यूशन होता है कॉटन यार्न का, यानी यार्न यानी धागे का, और कॉटन क्लोथ्स का, ठीक है। अगर जूट इंडस्ट्री की आ जाए तो यहाँ जूट लिख देना कॉटन की जगह, और यहाँ जूट लिख देना, और यहाँ जूट लिख देना। अगर सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री की डेफिनेशन आए तो ये कॉटन वगैरह हटा देना, ठीक है जी। क्लियर हो गया? ओके जी। अब मैं आपको बता दूँ ना, जो कॉटन है ना, जब कॉटन से कपड़ा बनाया जाता है उसकी दो प्रोसेस है, मेनली दो प्रोसेस है। एक तो है स्पिनिंग और एक है वीविंग, ठीक है। अब ये स्पिनिंग क्या होता है? देखो, खेतों से क्या मिलती है हमें? रुई मिलती है, रुई के बॉल्स मिलते हैं। अब रुई के बॉल से जो धागा बनाया जाता है ना, उसको कहते हैं हम स्पिनिंग, ठीक है, क्लियर हो गया। और दूसरी प्रोसेस होती है वो होती है वीविंग। वीविंग का मतलब होता है कि उन धागों से कपड़ा बनाते हैं, ठीक है, उसी को हम कहते हैं वीविंग, ठीक है। अब बात करते हैं इंडिया की। मैं आपको बता दूं, पुराने ज़माने में, ठीक है, इंडिया के अंदर क्या होता था, जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है ना, वो क्या करती थी, हैंड स्पिनिंग, यानी हाथों से ही धागे वगैरह बनाए जाते थे। और हैंडलूम, हैंडलूम एक छोटी सी मशीन होती थी, उससे क्या बनाया जाता था, उस धागे से जो स्पिनिंग से हमने धागा बनाया ना, उससे कपड़ा बनाया जाता था, ठीक है जी। उसके बाद एटीन सेंचुरी में क्या हुआ कि पावर लूम आ गई, मतलब एक थोड़ी बड़ी टाइप की मशीन आ गई। और मैं ये बता दूं आपको, ये बहुत बड़ी बड़ी मशीनें नहीं थी, जो एक मशीन वो होती है जो फैक्ट्रियों में यूज़ करी जाती है, वैसी मशीन नहीं। ये पावर लूम और हैंडलूम ये छोटी छोटी मशीनें होती थी जो कॉटेज इंडस्ट्री में या घर में लोग लगाकर क्या करते थे, धागा और कपड़े बनाते थे, ठीक है। अब हुआ क्या कि आर ट्रेडिशनल Industries suffered setback during the colonial period because they could not compete with the mill made cloth from the England. अब हुआ क्या कि मैंने आपको अभी अभी बताया जो इंडिया के अंदर क्या होता था कि हैंडलूम्स और पावर लूम्स होती थी, ठीक है, घरों के अंदर होती थी ये, ओके। बट अगर मैं बात करूं तो इंग्लैंड के अंदर क्या था, बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ होती थी जिसमें बहुत बड़ी बड़ी मशीन होती थी, ठीक है, और वहाँ पर धागा और कपड़ा बनाया जाता था, ठीक है, कॉटन का। तो इंडिया की जो ये हैंडलूम और जो ये पावर लूम वाली जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी ना, वो कम्पीट नहीं कर पा रही थी इंग्लैंड की फैक्ट्री मेड क्लोथ से, ठीक है, क्योंकि इंग्लैंड में क्या होता था, मशी-, अ, फैक्ट्री के अंदर जो कपड़े बनते थे ना वो बहुत ही सस्ते बनते थे, क्योंकि एक ही बार में हज़ार कपड़े बना देते थे वो। बट इंडिया में क्या था, छोटी मशीन थी तो ज़्यादा कपड़ा नहीं बना पाते थे और ज़्यादा धागे भी नहीं बना पाते थे, इसलिए हमारी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी उनको बहुत बड़ा सेटबैक लगा कॉलोनियल टाइम में, ठीक है जी। क्योंकि ब्रिटिशर क्या करते थे, म-, वहाँ पर इंग्लैंड में ले जाकर क्या करते थे, वहाँ पर कपड़ा बनाते थे और यहाँ बेचते थे, ठीक है, उनका कपड़ा सस्ता होता था। हमारे यहाँ पर पावर लूम से बना है कपड़ा, ठीक है, यानी एक कपड़ा बनने में बहुत टाइम लगा है, तो इसलिए वो थोड़ा सा महंगा होता था, इसलिए हमारी ट्रेडिशनल जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसको बहुत ही ज़्यादा सेटबैक लगा। ओके, अब थोड़ी सी हम ये बात कर लेते हैं कि ये जो इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है, फैक्ट्री वगैरह है या मील वगैरह है, वो ज़्यादातर कहाँ देखने को मिलती है हमें। अगर मैं पुराने टाइम्स की भी बात करूँ, ब्रिटिश के टाइम की भी बात करूँ ना, तो ज़्यादातर जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी ना, जो फैक्ट्रियाँ थी कॉटन की, वो हमें कहाँ देखने के लिए मिलती थी, महाराष्ट्र और गुजरात में देखने के लिए मिलती थी। अब महाराष्ट्र और गुजरात में ही देखने के लिए क्यों मिलती थी, मैं आपको बता दूं कि जो ब्लैक सॉइल है, ठीक है, याद होगा आप, आ, मैंने आपको चैप्टर नंबर फर्स्ट में पढ़ाया था, वन में पढ़ाया था कि जो महाराष्ट्र और गुजरात है ना, वहाँ पर ब्लैक सॉइल मिलती है और ब्लैक सॉइल पे कॉटन बहुत ही अच्छा उगता है, ठीक है। तो यही लिखा हुआ है कि जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी ना, वो ज़्यादातर कॉटन ग्रोइंग बेल्ट में यानी महाराष्ट्र और गुजरात में ही मिलती थी, ठीक है। और मैं बता चुका हूँ क्यों, क्योंकि पहली बात तो रॉ मटेरियल मिल जाता था। रॉ मटेरियल यानी जो कॉटन था, ठीक है, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए कॉटन से कॉटन के कपड़े बनाने हैं तो जो कॉटन है वो रॉ मटेरियल है। तो हमारे इस कॉटन ग्रोइंग बेल्ट में यानी महाराष्ट्र और गुजरात में हमें कॉटन मिल जाता था, तो इसलिए ज़्यादातर जो इंडस्ट्री थी कॉटन की वो हमें गुजरात और महाराष्ट्र में देखने को मिलती थी। दूसरा मार्केट, यहाँ पर लोग भी थे जो कॉटन के बने कपड़े वगैरह खरीदते थे, ठीक है। तीसरा ट्रांसपोर्ट, आपको पता है कि ट्रांसपोर्ट क्या होता है, इसका मतलब क्या है कि बिल्कुल पोर्ट के पास है। आपने गुजरात और महाराष्ट्र देखा है ना, बिल्कुल पोर्ट के पास है, यानी समुद्र के किनारे हैं। तो उस टाइम क्या होता था, जितने भी इस कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री से बनाए जाते थे कपड़े या धागे वगैरह बनाए जाते थे, उनको डायरेक्टली एक्सपोर्ट कर दिया जाता था, भेज दिया जाता था दूसरी कंट्रीज़ में, ठीक है। तो उसमें आसानी होती थी, इसलिए ही यहाँ पर लगाई गई थी कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। दूसरा यहाँ पर लेबर वगैरह भी मिल जाते थे सस्ते, ठीक है, क्योंकि पॉपुलेशन भी अच्छी खासी थी तो चीप लेबर मिल जाते थे। दूसरा यहाँ का जो क्लाइमेट था वो भी फेवरेबल था, ठीक है, कॉटन यहाँ पर अच्छा खासा उग जाता था, इसलिए यहाँ पर क्या होता था कि ज़्यादातर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी। तो ये बेसिक क्वेश्चन आ सकता है आपको, ये बात याद रखनी है आपको, ठीक है, कि ये सारे के सारे फैक्टर हैं जिनकी वजह से जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो महाराष्ट्र और गुजरात में सिचुएटेड थी, ठीक है, आज भी है बहुत सारी। ओके, अब मैं आपको बता दूं cotton textile industry has close link with agriculture and worker. Simple सीधी बात है, तो बड़ा सिंपल पॉइंट है। जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री होती है ना वो कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर पे डिपेंड होती है। क्यों? क्योंकि कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री को जो रॉ मटेरियल वो एग्रीकल्चर से मिलता है, क्योंकि रुई जो है वो तो खेतों में उगती है। और वर्कर पे भी डिपेंड है कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, क्योंकि वर्कर जो हैं उस कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम करते हैं, और वाइस वर्सा। मेरे कहने का मतलब है कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर भी कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री पे डिपेंड है। क्यों? क्योंकि जो फार्मर है, ठीक है, वो जो रुई उगाते हैं वो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में ही वो बेचते हैं, और वर्कर को भी काम मिलता है कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में। तो ये दोनों आपस में इंटर रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट है कि these industries also supported other industry such as chemical, dyeing, packaging material and engineering work. Simple सीधी बात है, आपको पता ही है ये बात कि जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है ना वो केमिकल्स एंड डाइंग इंडस्ट्री में भी यूज़ होता है। बच्चे होते हैं कंफ्यूज कि सर केमिकल का कपड़े से क्या लेना देना। अब देखो कपड़े को डाई वगैरह करते हो, कलर वगैरह, अब सारे के सारे तो वाइट कलर के कपड़े नहीं पहनते ना, या वाइट कलर के बिल्कुल जो कॉटन के कपड़े होते हैं वो नहीं पहनते, कुछ कलर भी पहनते हैं, तो उनको केमिकल इंडस्ट्री में भेजा जाता है उनको कलर वगैरह करने के लिए। तो कहीं ना कहीं वहाँ पर भी लोगों को जॉब वगैरह मिलती है केमिकल इंडस्ट्री में, जब वो कपड़े को क्या करते हैं, कलर वगैरह करते हैं, डाइंग वगैरह करते हैं उनकी। दूसरा पैकेजिंग मटीरियल में भी रुई का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है। और नेक्स्ट है इंजीनियरिंग वर्क। इंजीनियरिंग वर्क यानी पता है आपको कार वगैरह की जो सीट वगैरह होती है उसमें बहुत सारी रुई डाल डाली जाती है। तो कहीं ना कहीं जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री और जो कपड़े वगैरह जो होते हैं, जो उनकी कार की जो सीट वगैरह होती है वो भी कपड़े वगैरह से बनी हुई होती है, है ना। तो कहीं ना कहीं कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री इनको भी सपोर्ट करती है। ओके जी, अब मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो दो प्रोसेस होती है, ठीक है, कॉटन से कपड़ा बनाने की, एक तो होती है स्पिनिंग और वीविंग, ठीक है। स्पिनिंग क्या होता है? कॉटन से धागा बनाना, ठीक है, रॉ कॉटन से, कॉटन की बॉल से धागा बनाना, ठीक है। और ये ज़्यादातर जो स्पिनिंग है ना वो हमारे महाराष्ट्र में, गुजरात में और तमिलनाडु में ही होती है, ठीक है। देखो मैंने लिखा है मेकिंग फाइबर, ठीक है, इसको मेकिंग थ्रेड कर लेना, फाइबर ये थोड़ा सा मैंने गलत लिख दिया, फाइबर का मतलब पूरा कपड़ा होता है, बट स्पिनिंग में क्या होता है, धागा बनाया जाता है, मेकिंग थ्रेड, ठीक है।
और जो ये स्पिनिंग की ज़्यादातर जो प्रोसेस है ये महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु में होती है। पर अगर मैं वीविंग की बात करूँ तो ये पूरे इंडिया में फैली हुई है। मतलब धागे से कपड़ा बनाना है पूरे इंडिया में अलग-अलग जगह पर होता है। अब आप पूछ सकते हो कि सर ऐसा क्यों होता है, क्योंकि आपको, आपने सुना होगा कि सिल्क की साड़ी, ठीक है, अलग-अलग टाइप की साड़ी सुना होगा आपने, ठीक है, कोल्हापुरी साड़ी ऐसा कुछ भी होता है, ठीक है। और तो ये अलग-अलग जगह पर अलग-अलग ट्रेडिशन के हिसाब से क्या करा जाता है, धागे से कपड़े बनाए जाते हैं, ठीक है। इसी वजह से हमें अलग-अलग जगह पर वीविंग की प्रोसेस देखने के लिए मिलती है, ठीक है। मैं आपको एक और चीज़ और बता दूँ कि हमारे यहाँ पर है ना कॉटन बहुत बढ़िया उगता है, ठीक है। इसी वजह से जो धागा बनाया जाता है ना कॉटन से, यानी स्पिनिंग प्रोसेस, वो बड़ी तगड़ी है, यानी बहुत अच्छा धागा बनाया जाता है इंडिया के अंदर। पर जो वीविंग प्रोसेस है वो इतनी अच्छी नहीं है। मेरे कहने का मतलब उस धागे से जो कपड़ा बनाया जाता है ना, वो कपड़ा इतनी अच्छी क्वालिटी का नहीं बना पाते, ठीक है। इंडिया के जो भी, अ, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री के जो लोग हैं वो अच्छा कपड़ा नहीं बना पाते। हमारे यहाँ धागा तो बड़ा तगड़ा बनता है रुई का, बट जो कपड़ा है वो इतना अच्छा नहीं बन पाता, क्योंकि अलग-अलग टेक्निक होती है, वो नहीं अच्छा बना पाते कपड़ा। इसी की वजह से इंडिया क्या करता है, बहुत सारा, बहुत सारा जो कॉटन है, ठीक है, स्पिनिंग का जो कॉटन है वो क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। ये देखो एक लाइन लिखी हुई है, India has a world class production of the spinning, यानी हम बहुत अच्छे टाइप का धागा बनाते हैं, but weaving supply low quality of fibre, मतलब अच्छे क्वालिटी का कपड़ा नहीं बना पाते। धागा तो हम अच्छी क्वालिटी का बनाते हैं बट अच्छी क्वालिटी का कपड़ा नहीं बना पाते। इसी वजह से हम ज़्यादातर जो कपड़ा है, है ना, वो दूसरी कंट्री से इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। और जो धागा है, इंडिया में जो धागा बनता है कॉटन का, वो दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट करते हैं, यानी दूसरी कंट्री में धागा भेजते हैं और वहाँ से क्या होता है, बने बनाए कपड़े हम खरीदते हैं, ठीक है। ये थोड़ा बहुत ड्रॉबैक है, है ना। अब ध्यान से सुनो क्यों, क्योंकि मान लो आपने क्या किया, धागा भेजा सस्ते दामों पर और कपड़ा ख़रीदा महंगों दामों पर। अगर हम बनाकर कपड़ा भी यहाँ पर बनाकर अगर भेजते तो हमें थोड़ा ज़्यादा पा-, फ़ायदा होता। तो इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन भी दे रखा है आपकी बुक में और मैंने उसका आंसर लिख दिया है कि why it is important for us to improve our weaving sector instead of exporting yarn in a large quantity. इसका मतलब है हम बहुत ज़्यादा धागा दूसरी कंट्री में भेजते हैं, ठीक है, पर हमें कहीं ना कहीं अपने वीविंग सेक्टर को भी इम्प्रूव करना चाहिए। मतलब हमारे इंडिया में हम कैसे अच्छा कपड़ा बना सकते हैं उस पर हमें ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, ठीक है, ना कि दूसरी कंट्री में धागा भेजने में। ऐसा क्यों है? पहली बात तो ये है कि अगर हम इंडिया में ही कपड़ा बनाएंगे तो ज़्यादातर लोगों को क्या मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट वगैरह मिलेगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी लोगों को, ठीक है, अगर हम यहाँ पर भी अच्छी क्वालिटी का कपड़ा वगैरह बना पाएंगे, है ना। दूसरी बात यह है कि हम क्या करते हैं कि धागा भेजते हैं। और धागा क्या है, एक सेमी फिनिश गुड्स है, यानी पूरा का पूरा गुड तो है नहीं वो। गुड्स का मतलब होता है चीज़, यानी पूरी जो फिनिश प्रोडक्ट तो है नहीं वो यान, वो तो एक सेमी फिनिश प्रोडक्ट है। इसका मतलब यान से अगर हम धागा बना के भेजते तो हमें ज़्यादा प्रॉफिट होता, हमारी अर्निंग जो है वो ज़्यादा इंक्रीज़ होती, ठीक है। तो इसलिए इन दो चीज़ों की वजह से ये बोला जाता है कि हमारे इंडिया के वीविंग सेक्टर को थोड़ा और इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि इससे ज़्यादातर लोगों को जॉब मिलेगी। दूसरी बात है कि हमारी एक्सपोर्ट से अर्निंग भी अच्छी खासी हो पाएगी। हम धागा भेजते हैं, ठीक है, उससे कम पैसे मिलते हैं, बट अगर हम कपड़ा भेजते हैं तो हमें अच्छे पैसे मिलते, ठीक है जी। अब याद होगा मैंने आपको बताया था कि स्पिनिंग का मतलब क्या होता है। स्पिनिंग का मतलब क्या होता है? रुई से धागा बनाना, ठीक है। अब दो अलग-अलग जगह है जहाँ पर रुई से धागा बनाया जाता है। कहाँ कहाँ पर? एक तो मील के अंदर, ठीक है, मील के अंदर बड़ी बड़ी मशीन लगाई जाती है, पिक्चर दिख रही होगी, बहुत बड़ी बड़ी मशीन लगाई जाती है और उस मशीन से बहुत सारी मशीन होती है और उस उनसे क्या होता है कि रुई से धागा बनाया जाता है, यान बनाया जाता है, ठीक है। दूसरी तरफ क्या होता है कि घर के अंदर एक छोटा सा बंदा, ठीक है, छोटी सी फैमिली है उसकी, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए वो अपने घर के अंदर ही हैंडलूम और पावर लूम की मशीन लगाता है, ठीक है, और वहाँ पर अपने घर के अंदर वो क्या करता है, रुई से धागा बनाता है, ठीक है। अब इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन लिखा है कि why is it important for our country, हमारी कंट्री के लिए क्यों ज़रूरी है to keep the mill sector loomage lower than the power loom and handloom. मतलब क्वेश्चन एकदम सिंपल है कि ज़्यादातर जो रुई है वो हैंडलूम और पावर लूम यानी कॉटेज इंडस्ट्री में यूज़ होनी चाहिए, ना कि मील के अंदर, ठीक है। अब क्यों? क्योंकि देखो जिस भी बंदे की ये मील है, ठीक है, वो तो अल्टीमेटली रिच है ही है, ठीक है। पर अगर मैं बात करूँ हैंडलूम और पावर लूम, यानी जिस बंदे ने अपने घर के अंदर हैंडलूम और पावर लूम की मशीन लगा रखी है, उसके पास तो और कोई सोर्स है ही नहीं, ठीक है, वो तो अपनी सबसिस्टेंस के लिए कर रहा है, ठीक है, अपनी रोटी कपड़े मकान के लिए कर रहा है, ठीक है। तो इसीलिए इंडिया के अंदर जो भी लोग हैं जिन्होंने कॉटेज इंडस्ट्री खोल रखी है, ठीक है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री खोल रखी है, हैंडलूम और पावर लूम की मशीन लगा रखी है, उनको ज़्यादा रुई मिलनी चाहिए ताकि वो ज़्यादा अच्छा प्रोडक्शन कर सके, ज़्यादा यान बना सके और अपनी फैमिली को अच्छे से चला सके। और कहीं ना कहीं दूसरा फैक्टर ये भी है कि ये क्या करते हैं, एक्सपोर्ट तो कर नहीं पाते। अब जिस बंदे ने अपने घर में एक छोटी सी मशीन लगा रखी है और धागा बना रहा है वो, तो वो एक्सपोर्ट तो करेगा नहीं, दूसरी कंट्री में तो भेजेगा नहीं, है ना। तो वो आस-पास के ही छोटे-छोटे मैन्युफैक्चरर को देता है और कहीं ना कहीं पूरी इकोनॉमी चलती है। बट अगर मैं बात करूँ मील की, तो मील के अंदर जो भी धागा बनाया जाता है ना, मैक्सिमम वो एक्सपोर्ट करा जाता है, ठीक है, क्योंकि इंडिया का जो धागा है वो अच्छी क्वालिटी का ही बनता है, ठीक है। अब इसका आंसर एक बार रीड कर लेते हैं हम कि it is important to keep mill sector loomage. Loomage का मतलब वही होता है कि जितना भी हम रुई को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो मील के अंदर जितनी रुई यूज़ हो रही है वो लोअर होनी चाहिए, कम होनी चाहिए जो रुई यूज़ हो रही है हैंडलूम और पावर लूम में इंडिया के अंदर, ठीक है।
Okay, they provide income to the economically deprived section of the society, यानी रूरल इंडिया, क्योंकि पावर लूम और हैंडलूम जिन बंदों ने घर पे लगा रखी है वो थोड़े गरीब हैं, ठीक है, उनको इनकम वगैरह मिलती है। साथ ही में if the mill sector consume more yarn than the individual weaver, मतलब अगर ये जो मील है, जो फैक्ट्री वगैरह, अगर वो ज़्यादा रुई यूज़ करेगी इंडिविजुअल वीवर से, तो क्या होगा, जो बंदे पावर लूम और हैंडलूम पे डिपेंड है ना, उनकी कहीं ना कहीं सबसिस्टेंस छिन जाएगी और उनको जॉब वगैरह नहीं मिलेगी, ठीक है, और वो कहीं ना कहीं अनएम्प्लॉयमेंट और पॉवर्टी की तरफ चले जाएंगे। ओके जी, क्लियर हो गया। तो हमने टेक्सटाइल इंडस्ट्री के बारे में देख लिया। अब थोड़ा सा हम ये देख लेते हैं कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है, जो फेस कर रही है टेक्सटाइल इंडस्ट्री। पहला तो ये है कि आउटडेटेड मशीनरी, हमारे इंडिया के अंदर टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जो है आउटडेटेड मशीन यूज़ हो रही है, ठीक है, बढ़िया मशीन यूज़ नहीं हो रही, क्योंकि अगर बढ़िया मशीन यूज़ होती तो ज़्यादा अच्छा प्रोडक्शन हो पाता, ठीक है, कपड़ा भी अच्छी क्वालिटी का बन पाता इंडिया के अंदर, बट ऐसा नहीं है, इंडिया के अंदर जो पूरा कपड़ा है ना वो अच्छी क्वालिटी का नहीं बन पाता, ठीक है। दूसरा है इरेगुलर पावर सप्लाई, यानी यहाँ पर बिजली भी 24 घंटे नहीं आती गांव वाले एरिया में, तो जो लोग पावर लूम और हैंडलूम यूज़ करते हैं अपने घर के अंदर, उनको बड़ी प्रॉब्लम आती है। नेक्स्ट है कि जो cotton textile industries facing tough competition from the other fibre industry, जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उनको अदर फाइबर इंडस्ट्री से भी कम्पीट करना पड़ रहा है, जैसे सिंथेटिक अलग-अलग फाइबर होते हैं, है ना, कॉटन के अलावा भी दूसरे फाइबर होते हैं, कॉटन जो है वो थोड़ा सा महंगा होता है तो इसलिए ज़्यादातर दूसरे फाइबर इंडस्ट्री को ख़रीदते हैं, इसकी वजह से कॉटन इंडस्ट्री को बहुत ही स्टिफ कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है। नेक्स्ट है कि spinning mill are competitive but weaving और knitting and the processing unit can not use higher quality yarn. मैंने आपको बता ही दिया था कि इंडिया के अंदर जो अच्छी क्वालिटी का धागा तो बनता है बट अच्छी क्वालिटी का कपड़ा नहीं बन पाता, ठीक है। हम ज़्यादातर जो कॉटन यार्न है, जो धागा है, वो एक्सपोर्ट कर देते हैं, पर हम क्या करते हैं, दूसरी कंट्री से बने बनाए कपड़े इंपोर्ट करते हैं, और इसी के मिसमैच के कारण क्या होता है, हमारी इंडस्ट्री को सबसे बड़ा चैलेंज फेस करना पड़ रहा है, ठीक है। क्लियर हो गया, ये सारे के सारे चैलेंजेस है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है, इसलिए मैंने इस बार अलग से क्वेश्चन के फॉर्मेट में आपको समझाया दोस्त, ठीक है। तो अच्छे से याद करके जाना, मैं नहीं चाहता कोई भी क्वेश्चन छूट जाए, ओके। और मैं आपको बता दूं, इंडिया के अंदर जो पहली मील स्टैब्लिश हुई थी, कॉटन जो मील स्टैब्लिश हुई थी, वो मुंबई के अंदर हुई थी 1854 में। एक मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है तो याद रखना है आपको, ओके। अब बात करते हैं हम जूट टेक्सटाइल की, ठीक है। जूट के बारे में आपको पता ही होगा, जूट से रस्सियाँ वगैरह बनती है, ठीक है, मैट वगैरह, खाट, खाट जिसे कहते हैं ना, चारपाई जिसे कहते हैं, वो भी जूट वगैरह से बनती है। और साथ ही में जो, अ, बोरियाँ वगैरह होती है ना, वो भी जूट वगैरह से बनती है। तो जूट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। अब मैं आपको बता दूं, इंडिया जो है सबसे ज़्यादा जूट प्रोड्यूस करता है, पर बांग्लादेश सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, ठीक है। अब मैं इसका मतलब समझा देता हूँ, ये थोड़ी प्रॉब्लम हुई होगी ये समझने में कि India is the largest producer of raw jute and jute goods and stand at second place and exporter after Bangladesh. मतलब देखो, मान लो इंडिया जो है वो 100 के जी जूट उगाता है और बांग्लादेश सेवन के जी सेवेंटी फाइव के जी जूट उगाता है, ठीक है। इंडिया जो है दूसरी कंट्री में सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी फाइव के जी जूट एक्सपोर्ट करता है, बट बांग्लादेश फिफ्टी के जी एक्सपोर्ट करता है। तो समझ आ गया, जो इंडिया है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जूट का, ठीक है, पर बांग्लादेश हमसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, दूसरी कंट्री में भेजता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये इतना सारा एक्सपोर्ट क्यों कर देता है, खुद प्रोसेस करके रस्सियाँ या खुद प्रोसेस करके मैट या रोप या खाट क्यों नहीं बनाता सर? इसका रीज़न सिंपल है, पता है क्या है कि जब इंडिया का पार्टीशन हुआ था, ठीक है, 1947 में आपको पता है एक टुकड़ा जो है वो पाकिस्तान बन गया था, और पहले बांग्लादेश को ना वेस्ट पाकिस्तान कहते थे। मैं आपको बता दूं, पहले बांग्लादेश पाकिस्तान का ही पार्ट था, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को ये बात नहीं पता होगी तो मैं बता देता हूँ, पहले जो बांग्लादेश था वो पाकिस्तान का पार्ट था। तो उस टाइम क्या था कि जब पार्टीशन हुआ हमारा, तो ज़्यादातर जो इंडस्ट्रीज़ थी, जो फैक्ट्री थी ना जूट की, ठीक है, जहाँ पर रस्सियाँ वगैरह बनाई जाती थी, उसमें से 75% जो इंडस्ट्री थी वो तो इंडिया के अंदर रह गई और सिर्फ और सिर्फ 25% बांग्लादेश के अंदर, या जिसको हम ईस्ट पाकिस्तान भी कह सकते हैं, वहाँ चली गई। इसी वजह से ज़्यादातर प्रोडक्शन नहीं हो पाता जूट गुड्स का बांग्लादेश में, मतलब वो ज़्यादा प्रोसेस नहीं कर पाते जूट को और जूट की चीज़ें और जूट की चीज़ें नहीं बना पाते, ठीक है। क्लियर हो गया? ओके जी। अब मैं आपको बता दूं, इंडिया के अंदर भी जितनी भी जूट की मिल है ना, वो सारी की सारी वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है मोस्टली, ठीक है। और कहाँ पर है वेस्ट बंगाल में भी? हुगली रिवर के पास, ठीक है। हुगली एक रिवर है, ठीक है, वहाँ पर हमें देखने के लिए मिलती है ज़्यादातर जूट इंडस्ट्री। अब ऐसा क्यों है जी, हुगली रिवर के पास ही क्यों देखने के लिए मिलती है हमें ज़्यादातर जूट की इंडस्ट्री? उसके कुछ रीज़न है, ये भी आपको एग्जाम में आ सकते हैं, तो याद रखना कि why jute industry situated mostly along with the Hooghly river bank, ठीक है। पहला है कि proximity of the jute producing area, यानी अगर बात करूँ हुगली रिवर के पास बहुत सारा जूट उगता है, तो इसलिए ज़्यादातर इंडस्ट्री वहीं पर है, ताकि आसानी से जूट मिल जाए, ज़्यादा दूर ना जाना पड़े जूट लेने के लिए। नेक्स्ट है कि इनएक्सपेंसिव वाटर ट्रांसपोर्ट, ठीक है। आपको पता है कि इंडिया भी एक्सपोर्ट करता है, तो एक्सपोर्ट क्योंकि आपको पता ही है कि वेस्ट बंगाल बिल्कुल पानी के पास ही है, ठीक है, बे ऑफ बंगाल के पास है, तो जो वाटर ट्रांसपोर्ट है, ठीक है, वो मिल जाए उनको आसानी से और दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट कर पाए, है ना। तीसरा रीज़न ये है कि supported by the goods good network और रेलवे, यानी वेस्ट बंगाल में हमें रेलवे भी अच्छा खासा मिल जाता है, ठीक है, एक्सपोर्ट करने के लिए, दूसरे जगह पर भेजने के लिए, इसलिए ज़्यादातर जो मील है जूट की वो वेस्ट बंगाल के हुगली रिवर के पास ही सिचुएटेड है। नेक्स्ट है कि abundance of water for producing raw material for raw jute. आपको पता है वेस्ट बंगाल में पानी भी अच्छा खासा मिल जाता है, ठीक है, जूट को उगाने के लिए, इसी वजह से क्या है ज़्यादातर जूट की जो मील है वो वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है। नेक्स्ट है चीप लेबर, ठीक है, वेस्ट बंगाल में चीप लेबर मिल जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पर, ठीक है, और थोड़ी अनएम्प्लॉयमेंट भी है वहाँ पर, इसकी वजह से ज़्यादातर जो लोग हैं वो कम दामों पर जूट फैक्ट्री के अंदर काम करने के लिए राजी हो जाते हैं, इसलिए ज़्यादातर जूट फैक्ट्री भी वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है। और बिहार और उड़ीसा और यूपी के भी बहुत सारे लोग जो हैं वहीं पर आकर वेस्ट बंगाल के अंदर जो जूट फैक्ट्री है वहाँ पर आके काम कर लेते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है, अगर मैं बात करूँ कि कोलकाता के अंदर क्या है, अर्बन सेंटर्स हैं, यानी आपको पता है ना कि हुगली रिवर जो है कोलकाता की बात हो रही है, हुगली रिवर जो है कोलकाता के अंदर ही है। तो कोलकाता में क्या है, अर्बन सेंटर्स है, यानी यहाँ पर बैंकिंग वगैरह, मतलब अगर फैक्ट्री वगैरह लगानी होती है तो थोड़ा पैसा वगैरह चाहिए होता है, तो वहाँ से पैसे वगैरह मिल जाते हैं, बैंक पैसे वगैरह दे देता है, लोन वगैरह देता है, इंश्योरेंस की फैसिलिटी मिल जाती है, एक्सपोर्ट फैसिलिटी, यानी दूसरी कंट्री में अगर एक्सपोर्ट करना है तो उसकी फैसिलिटी भी मिल जाती है हमें कोलकाता के अंदर हुगली रिवर के बैंक के पास। तो इसलिए ज़्यादातर जो जूट की इंडस्ट्री है वो भी हमें देखने के लिए मिलती है वेस्ट बंगाल के हुगली रिवर के बैंक के पास। ठीक है जी। अब मैं आपको एक और बात बता दूं, जैसे मैंने आपको बताया था कि कॉटन की सबसे पहली जो मिल थी वो मुंबई में लगाई गई 1854 के अंदर। वैसे ही अगर मैं बात करूं जूट की, तो जूट की जो पहली इंडस्ट्री थी वो इंडिया के अंदर लगाई गई थी कोलकाता के अंदर 1855 में, एट रिश्रा जगह एक कोलकाता के अंदर। ठीक है जी, क्लियर हो गया। अब कुछ प्रॉब्लम है जो जूट इंडस्ट्री भी फेस कर रहा है इंडिया के अंदर। ठीक है, आपको याद रखना है कि कॉटन इंडस्ट्री का भी याद करना है, जूट इंडस्ट्री का भी, जो चैलेंजेस है वो आपको सब इंडस्ट्री के याद करने हैं। ठीक है, पहली बात तो हाई कॉस्ट, जो जूट है वो थोड़ी महंगी आती है। ठीक है, दूसरा है stiff competition by the synthetic substitute. इसका मतलब ये है कि जो दूसरे हैं, दूसरे ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि आज भी देखो प्लास्टिक बैग्स को आपने देखा होगा कि लोग जूट से बनी चीज़ों को कम खरीदते हैं और ज़्यादातर उसका सब्स्टिट्यूट ढूंढते हैं। मेरे कहने का मतलब आपने एक जूट बैग भी देखा होगा, ठीक है, वो थोड़ा सा महंगा आता है तो इसलिए लोग प्लास्टिक बैग खरीदते हैं। ठीक है, तो स्टिफ कंपटीशन है उसका, इसी वजह से ये, उसका प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं हो पाता। ठीक है, और ये चैलेंज फेस करना पड़ रहा है जूट को, जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री को। नेक्स्ट है emergence of the substitute goods. मैं आपको बता ही चुका हूँ जूट का बहुत सब्स्टिट्यूट बन चुका है। ठीक है, जो पहले खाट आती थी जो जूट से बनती थी, अब वो प्लास्टिक की उससे बन जाती है, तो इसलिए ये एक बहुत मेजर चैलेंज है जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए। नेक्स्ट है कि growth of the jute mills in Bangladesh, loss of the foreign market. इसका मतलब है कि बांग्लादेश के अंदर क्या है, बहुत सारी इंडस्ट्री लग रही है जूट की। ठीक है, अब धीरे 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 बढ़ रही है वहाँ पर भी जूट इंडस्ट्री। इसी की वजह से क्या है कि वो बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट भी कर पाते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादातर हमारा फॉरेन मार्केट छिनता जा रहा है, यानी हम ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे और बांग्लादेश कर पा रहा है। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ठीक है, और दूसरी कंट्री में बात करूँ तो प्रोडक्शन भी जूट का अच्छा खासा होता है फिलीपींस, इजिप्ट में। ठीक है, तो ज़्यादातर दूसरी कंट्रियाँ वहीं से मंगा लेती है। ठीक है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है जो इंडिया की textile, jute textile industry face कर रही है। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं कि इंडिया के अंदर जूट को थोड़ा सा बढ़ाने के लिए, जूट के प्रोडक्शन को और जूट की डिमांड को बढ़ाने के लिए और फार्मर को सपोर्ट करने के लिए, जो जूट उगाते हैं उनको सपोर्ट करने के लिए एक नेशनल जूट पॉलिसी लाई गई थी हमारी गवर्नमेंट को, हमारी गवर्नमेंट के द्वारा 2005 में। ठीक है, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि इंक्रीजिंग प्रोडक्टिविटी, कि जूट की प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जा सके, जूट की डिमांड बढ़ाई जा सके और फार्मर को गुड प्राइजेस अवेल करवाए जा सके, ठीक है, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा जूट फाइबर उगाए, ठीक है। अब ऐसा कैसे किया गवर्नमेंट ने? गवर्नमेंट ने मैंडेटरी कर दिया कि आपको पैकेजिंग के लिए जूट का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। इसी वजह से इंटरनल डिमांड बढ़ी, ठीक है। आपने देखा होगा कि जितने भी हमारे अनाज रखे जाते हैं ना, वो जूट के बैग्स में ही रखे जाते हैं, ठीक है, बोरियों में ही रखे जाते हैं। क्यों रखे जाते हैं? क्योंकि गवर्नमेंट ने मैंडेटरी कर दिया और इसी की वजह से जो भी अनाज वगैरह होता है उसको पैकेज करने के लिए, उसकी पैकिंग करने के लिए जूट बैग्स का यूज़ किया जाता है। इसी की वजह से इंटरनल डिमांड भी जूट की बढ़ रही है इंडिया के अंदर, ठीक है जी। नेक्स्ट हम बात करेंगे शुगर इंडस्ट्री की। शुगर इंडस्ट्री के बारे में आपको पता ही होगा, बेसिकली ये भी एक एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है, क्योंकि शुगर बनाने के लिए जो शुगर केन है वो कहाँ से आता है? वो आपका एग्रीकल्चर से, खेतों से आता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जो इंडिया है वो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर केन का, यानी सबसे ज़्यादा जो शुगर केन है वो दूसरी कंट्री में उगाया जाता है। उस कंट्री का अगर नाम आपको पता है तो आप मेरे को बताना, एग्रीकल्चर चैप्टर में हमने पढ़ा था, ठीक है। ब्राज़ील के अंदर, ब्राज़ील के अंदर सबसे ज़्यादा जो है शुगर केन उगाया जाता है, उसके बाद इंडिया के अंदर उगाया जाता है। बट मैं आपको बता दूं कि गुड़ और खांडसरी में इंडिया जो है फर्स्ट नंबर पे है, ठीक है। गन्ना तो सबसे ज़्यादा ब्राज़ील में उगता है, बट गन्ने से बनी हुई जो गुड़ है और खांडसरी है वो इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करी जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो रॉ मटेरियल होता है ना वो बल्कि होता है थोड़ा। मेरे कहने का मतलब है आपको पता ही है कि शुगर बनाने के लिए गन्ने की ज़रूरत होती है और गन्ना थोड़ा भारी होता है, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ध्यान से सुनना। गन्ने के अंदर है ना एक सुक्रोज कंटेंट होता है, ठीक है, जिससे गन्ना मीठा रहता है, ठीक है। और जब हम उसको एक्सपोर्ट करते हैं ना, मतलब दूसरी जगह पर ट्रांसपोर्ट करते हैं, तो क्या होता है उसके अंदर से सुक्रोज कंटेंट कम हो जाता है और वो गन्ना उतना मीठा नहीं रहता। इसी की वजह से मैं आपको बता दूं, ज़्यादातर जो शुगर की मील्स है ना वो यूपी और बिहार के अंदर ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट जो इंडस्ट्री है, मील है शुगर की, वो यूपी और बिहार में ही हमको देखने के लिए मिलती है। क्यों देखने के लिए मिलती है? क्योंकि यूपी बिहार में ज़्यादातर गन्ना उगाया जाता है, इसी की वजह से कि ज़्यादा दूर तक ट्रांसपोर्ट ना करना पड़े, इसीलिए ज़्यादातर जो इंडस्ट्री है वो यूपी में ही लगा दी है, ठीक है, ताकि जो सुक्रोज कंटेंट है गन्ने का, ठीक है, वो कम ना हो पाए, ठीक है, क्योंकि अगर उसको ज़्यादा काटने के बाद है ना सुक्रोज कंटेंट कम होने लगता है, ठीक है, गन्ना जैसे ही काटा जाता है तो सुक्रोज कंटेंट है ना उसमें से कम होने लगता है, तो सुक्रोज कंटेंट कम ना हो इसी की वजह से बिल्कुल शुगर जहाँ पर उग-, शुगर केन जहाँ पर उगता है उसी के पास फैक्ट्री लगा दी ताकि ट्रांसपोर्ट का जो टाइम है उसको कम किया जा सके। ओके, आपको पता ही है कि जो इंडस्ट्री है, यानी जो शुगर इंडस्ट्री है, शुगर केन की इंडस्ट्री है, वो सीजनल है, यानी जो शुगर केन है वो सीज़न में उगता है। आपको पता है ना कौन सी, कौन सी क्रॉप है, आप मेरे को बताना कौन सी खरीफ है या रबी है, कौन सी क्रॉप है शुगर केन, ठीक है। और मैं आपको बता दूँ शुगर केन जो है वो एक सीजनल क्रॉप है, ठीक है, वो एक खरीफ क्रॉप है। अब मैं बता ही चुका हूँ, आई होप आपने कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखा हो। इसी वजह से क्या होता है कि जो शुगर इंडस्ट्री है ना, या शुगर मिल है, वो ज़्यादातर कोऑपरेटिव्स के द्वारा चलाई जाती है। अभी कोऑपरेटिव्स क्या होता है? कोऑपरेटिव्स होता है जहाँ पर सप्लायर ही या वर्कर ही ओनर होते हैं। अब ध्यान से सुनना, अब शुगर इंडस्ट्री की सबसे बड़ी बात है कि वो पूरे साल नहीं चल सकती, क्योंकि जो गन्ना है वो सिर्फ एक ही सीज़न में हमको मिलता है, है ना। इसी वजह से क्या होता है कि जो गन्ना उगाने वाले ही क्या करते हैं कि मील लगा लेते हैं, फैक्ट्री लगा लेते हैं। अब एक बंदा तो फैक्ट्री नहीं लगा सकता, तो बहुत सारे लोग जिनका फार्म है गन्ने वगैरह का, वो इकट्ठा होते हैं और वो क्या करते हैं, मील लगा लेते हैं, ठीक है, जिनसे उनका प्रॉफिट हो जाए। ओके, तो ये एक कोऑपरेटिव इंडस्ट्री है। कोऑपरेटिव इंडस्ट्री का मतलब ये होता है जहाँ पर वर्कर और सप्लायर खुद ओनर हो, ठीक है। तो अगर मान लो बहुत सारे फार्मर ने जो कि गन्ना उगाते हैं उन्होंने अगर मील लगा ली, तो वही तो सप्लायर होंगे, वही तो गन्ना भेजेंगे अपने फार्म से काट कर गन्ना भेजेंगे उस फैक्ट्री के अंदर, ठीक है। तो इसी वजह से जो शुगर इंडस्ट्री है वो एक कोऑपरेटिव इंडस्ट्री है, ठीक है, कोऑपरेटिव्स वगैरह चलाते हैं उनको। अब अगर मैं रिसेंट ईयर की बात करूँ ना, ठीक है, कुछ 10-20 सालों की बात करूँ, तो साउथ इंडिया में और वेस्टर्न इंडिया के अंदर भी है ना बहुत सारी शुगर मिल इंडस्ट्री लग रही है। क्यों लग रही है? क्योंकि वहाँ पर फेवरेबल क्लाइमेट है, अच्छा खासा क्लाइमेट है वहाँ पर गन्ना उगाने के लिए, इसलिए वहाँ पर मिल लगा दी जाती है ताकि जो गन्ना है उनको यूपी एक्सपोर्ट ना करना पड़े, क्योंकि अगर हम यूपी भेजेंगे तो सुक्रोज कंटेंट कम हो जाएगा। ये पहला रीज़न है। दूसरा है वहाँ पर कोऑपरेटिव भी बहुत सक्सेसफुल है। अगर मैं बात करूँ साउथ इंडिया में तो वहाँ पर जो कोऑपरेटिव है, ठीक है, कोऑपरेटिव इंडस्ट्री है, यानी वो इंडस्ट्री जिनको वर्कर और सप्लायर चलाते हैं वो इंडस्ट्री ज़्यादा ज़्यादा है। और आपको पता है कि जो गन्ना है वो जो गन्ना है वो एक सीजनल इंडस्ट्री है और उसको चलाने के लिए कोऑपरेटिव इंडस्ट्री ही बेहतर है, ठीक है। इसलिए ही हमें साउथ इंडिया में और वेस्टर्न पार्ट में इंडिया के अब मीले मीलों के नंबर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब कुछ चैलेंजेस है जो शुगर इंडस्ट्री फेस कर रही है। वो चैलेंजेस कौन-कौन से है? पहला तो सीजनल नेचर है इंडस्ट्री का, मतलब साल के अंदर एक टाइम ऐसा आता है जब लोगों को जॉब नहीं मिल पाती और वो इंडस्ट्री चल नहीं पाती, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरी इंडस्ट्री है old and inefficient method of production, मतलब थोड़ा जो हमारा गन्ना उगाने का और चीनी बनाने का जो मेथड है ना वो थोड़ा इनइफेक्टिव है और ओल्ड है, उसको चेंज करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है कि transport delay in reaching cane to the factory, मतलब जो शुगर केन होता है ना उसको कभी कभार फैक्ट्री में पहुंचाने में ज़्यादा टाइम लग जाता है, जिसकी वजह से सुक्रोज कंटेंट कम हो जाता है। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये चैलेंज फेस कर रहा है हमारा शुगर इंडस्ट्री। नेक्स्ट है कि need to minimise the use of the baggage. अब ये बैगेजेस क्या होता है? अगर वो शुगर केन का जूस पीने के लिए आप कभी गए हो किसी शॉप पे तो आपने देखा होगा कि वो गन्ने का जूस बनाते हैं, उसके बाद जो वेस्टेज बचता है ना उनको छोड़ देते हैं, वो ऐसे फेंक देते हैं। बट उनको ढंग से यूज़ करना, उनको आप फर्टिलाइज़र में यूज़ कर सकते हो, मैन्योर वगैरह बनाने में यूज़ कर सकते हो, उनको जानवरों को दे सकते हो, तो ऐसे यूज़ कर सकते हैं। तो उनको यूज़ करने की भी ज़रूरत है। ये चैलेंज हमारा शुगर इंडस्ट्री फेस कर रहा है कि जो वेस्ट मटीरियल बचता है, जो बैगेजेस बचता है ना, बचता है ना, उनको हम ढंग से यूज़ नहीं कर पा रहे। तो ये भी एक बहुत बड़ा, आई होप ये वाला पार्ट आपको समझ आया हो, जो भी चीज़ बताई हो आपको क्लियर हुई हो, ठीक है। अगर वीडियो आप अभी तक देख रहे हो ना तो आपको वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, जितना हो सके वीडियो को शेयर करना, इससे मेरे को मोटिवेशन मिलती है, ठीक है जी। और साथ ही में मेरे न्यू चैनल का लिंक भी दे रखा होगा यार, जल्दी थाउजेंड होने वाले हैं उस पर, तो थाउजेंड सब्सक्राइबर जल्दी करवा देना आप, ठीक है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। नोट्स के लिए आप TELEGRAM CHANNEL पे जाकर डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो एक लिंक दे रखा होगा डिस्क्रिप्शन में GPLINK करके, तो GPLINK से नोट्स कैसे डाउनलोड करने हैं आपको उसकी वीडियो भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी होगी, तो वहाँ से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। आप अगर चाहो तो मेरे को इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हो अगर चाहो तो। बाकी नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।